हलो अर्बरिवान, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल टेग गुरू प्लीज क्लिक अन्दा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब बटन आज से मैं एमाजोन वेब सर्विसेज पर एक न्यू सिरीज क्रिएट करने जा रहा हूँ इस सिरीज के अंदर हम एमाजोन वेब सर्विसेज के SAA C02 और C03 के बारे में डिटेल में ठेटिकल एस प्रैक्टिकल डीप में जानेंगे तो सबसे पहले हम जानते हैं कि हम फ्री टियर अकाउंट को कैसे क्रिएट कर सकते हैं एकाउंट क्रिएट करने से पहले हम जानते हैं फ्री टियर अकाउंट क्या होता है और इसको हम कैसे यूज कर सकते हैं जब ऑम AWS का एक नया अकाउंट क्रिएट करते हैं तो अटमेटिकली फ्री टियर एक्टिवेट रहता है हमारे एकाउंट में फ्री टियर अकाउंट का यूज करके आप कुछ services को फ्री ओफ कोस्ट यूज कर सकते हैं लेकिन इन सभी services का एक टाइम लिमित होगा कुछ services आपको month by month मिलेंगी और कुछ services आपको total one year के लिए मिल जाती है For example, अगर आप EC2 instance का use करते हैं तो आप 750 hours मिलते हैं आपको per month और अगर आप S3 service का use करते हैं तो आपको 5G भी मिलता है 12 months के लिए एक important बात आपको याद रखनी है कि Amazon अपनी सभी services को free of cost नहीं provide करता लेकिन कुछ services को free tier account में usage limit के साथ provide करता है यानि कि आप एक time limit तक अपनी services का इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन अगर आपका time वो limited usage से अबब जाता है तो आपसे charge करेगा एक standard rate से AWS account अगर आप create करना चाहते है तो आपको three types के account available होते हैं first होता है free trial free trial account आपका उसी दिन से activate हो जाएगा जिस दिन से आपने account को create किया होगा second type का account है 12 months account अगर आप यह account create करते हैं तो आप services का use कर सकते है 12 months तक third होता है आपका always free account इस तरह का free account आपका कभी भी expire नहीं होता किसी भी AWS customer के लिए अब हम step by step जानते हैं कि आप AWS के ऊपर अपने free tier account को कैसे create कर सकते हैं करने के लिए आपको सबसे वहले अपने system में available करवाना होगा internet जब आपके system में internet चलेगा तो आपको Google पर जाके यह type करना होगा AWS account create तो आपके सामने कुछ page इस तरह से नजर आएगा तो आपको select करना है AWS create account select करने के बाद आप इस option पर क्लिक करेंगे Amazon Web Services sign up for a free account क्लिक करने के बाद आपके सामने यह Amazon का page open होगा open होने के बाद आप यहां पर क्लिक करेंगे create an AWS account क्लिक करने के बाद आपके सामने page कुछ इस तरह से open होगा यहां पर आपको enter करना होगा एक email address email address ऐसा होना चाहिए जो unique हो यानि कि ऐसा address आप यहां पर type करेंगे जिस email id से कोई भी AWS के उपर account पहले से create ना किया हो यह वो email address होगा जिसके थूँ आपका root user system पर login करेगा और यहां पर आपको देना होगा account name यानि कि आप अपने account को क्या नाम देना चाहते हैं इन दोनों को fill करने के बाद आप यहां पर click करेंगे verify email address तो मैंने यहां पर अपना email account टाइप किया email account type करने के बाद आपको यहांपर देना होगा अपना नाम जो भी आप account name रखना चhाते हैं तो मैं ने यहां पर टाइप किया है अपना नाम इतना करने के बाद आपको इस option पर क्लिक करना होगा verify email address verify email address का मतलब है कि आपने जो यहां पर login id डाली है इस id पर एक mail जाएगा और आप confirm करेंगे यह आप ही है जो account create कर रहा है verify email address पर click करने के पास आपके सामने page कुछ इस तरह से open होगा यहाँ पर आपके पास एक message आएगा कि आपके इस mail account पर एक security code गया है यानिकी verification code गया है जिसको आपको अपनी mail id से check करके यहाँ पर type करना होगा और अपने account को verify करना होगा उसके बाद मैंने यहाँ पर login किया अपने gmail account को account को login करने के बाद आपको कुछ mail इस तरह से नजर आएगा no reply यानि कि आप इस mail पर कोई भी reply नहीं कर सकते और यहाँ पर लिखा है AWS email verification यानि कि यह email verification है जिसके अंदर आपको एक security code आया है तो जैसी आप इस email पर click करेंगे email कुछ आपका इस तरह से नजर आएगा यहाँ पर लिखा होगा आपका security code यह security code आपका सिर्फ valid होगा 10 मिनट तक यानि कि आपको जो verification करनी है वो सिर्फ 10 मिनट के अंदर अंदर ही करनी होगी अगर आप 10 मिनट के अंदर इस code को AWS के console पर डालके verify नहीं करते तो आपको यह verification code फिर से मंगवाना होगा तो मैंने यहाँ पर एंटर किया अपना security code देन आपको क्लिक करना होगा verify बटन पर verify क्लिक करते ही आपके सामने message आएगा कि आपका जो email address है वो verify हो चुका है इसके माद आपको set करना होगा अपना root का password यह पासवर्ड आप ऐसा रखेंगे जिसको कोई भी असानी से guess ना कर पाए तो मैंने यह पर टाइप करा अपना password कंफर्म किया password पासवर्ड कंफर्म करने के बाग आपको क्लिक करना होगा continue step one of five यानि कि आपने पहला step complete किया five step में से continue पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से page इस तरह से open होगा यहां पर आपको बताना होगा कि आप AWS के account को जो create कर रहे हैं उसको आप किस purpose के लिए use कर रहे हैं अगर आप business के लिए use कर रहे हैं school या किसी organization के लिए तो आप इस option को यूज कर सकते हैं लेकिन अगर आप use करना चाहते हैं सिर्फ अपने projects को बनाने के लिए तो हम use करते हैं यहां पर personal option का यहां पर आपको देना होगा आपका full name आपका phone number और यहां से आप choose करेंगी कि आप किस country के अंदर अपने account को create करना चाहते हैं तो मैंने इस account को create करने के लिए use किया है परस्नल option का फुल ने में मैंने टाइप किया अपना नाम नाम टाइप करने के वाग फॉन नमबर मैंने टाइप करने अपना mobile number mobile number एंटर करने के वाग आपको यहां से select करना होगा आपका country यहां रीजन यहां पर आप address एंटर करेंगे देन आपको एंटर करना होगा आपका city state उसका postal code देन आपको इस option को करना होगा check mark और क्लिक करेंगे country बटन पर तो मैंने यहां पर select किया इंडिया क्योंकि मैं इंडिया में रहता हूं यहां पर आप address कुछ भी टाइप कर कि करते हैं तो मैंने यहां पर टाईप किया address एंबाला केंट continue उपर क्लिक करने के पाद आपके सामने यह बिलिंग पेज ओपन होगा यहां पर आपको एंटर करना होगा आपका क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड नंबर अगर आपके पास डेबिट कार्ड रूपे वाला है तो यह असेप्ट नहीं करता आपके पास होना चाहिए डेबिट कार्ड वीजा का या मास्टर कार्ड का तब ही आप AWS पर एकाउंट क्रियेट कर पाएंगे देन आपको एंटर करना होगा कि आपका जो कर्ड है वो किस मंत में किस फियर में एकस्पाहर होगा एकाउंट Kern होड़र का नाम यानि कि आपके कार्ड के उपर किया नाम mention है और आपकी card की back side पर एक CVV number होगा वो आपको यहां पर करना होगा enter तो मैंने आप पर enter किया अपना debit card number, expiry date मैंने आपर enter की card holder का name एंटर किया और अपना CVV number enter किया enter करने के बाद नीचे आपको option मिलेगा billing address का यानि कि अगर आप AWS की services का use करते हैं तो बिल आपका किस address पर आए तो जो आपने address अभी last में fill किया था ये वो address है लेकिन अगर आप बिल को उस address पर ना मंगवा के किसी और address पर मंगवाना चाहते हैं तो आप ये option का use करके अपना नया address fill कर सकते हैं अगर आपके पास आपका pen card available है तो आप इसे yes करेंगे yes करने के बाद आपको अप्रका pen card number enter करना होगा अगर आप इसे यहां पर no भी select कर लेंगे तब भी आप अपने AWS account को create कर सकते हैं इतना करने के बाद आपको यहां पर करना होगा क्लिक है तो मैंने यहां पर डिफार्ट ओक्षन ही स्लेक्ट किया पैयन काड को नो करा और वेरिफाई किया नेक्स टेप के लिए नेक्स टेप पर क्लिक करते ही आपके सामने आपके bank account का page open होगा यहां पर आपके account में दो रुपे कट होंगे यह सिरफ आपके verification के लिए हैं कि आपका जो account है वो सही है आपके card नंबर के यहां पर लास्ट के 4 डिजिट आपको यहां पर शो होंगे आपके mobile पर एक OTP आएगा उस OTP को आपको यहां पर करना होगा एंटर करने के बाद आप सब्मिट बटन पर क्लिक करेंगे तो मैंने आप पर अपना OTP एंटर किया सब्मिट बटन पर क्लिक किया क्लिक करने के बाद आपके सामने page कुछ इस तरह से शो होगा कि Amazon के लिए पैसा पे किया जा रहा है जब आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे तो आपके सामने कंफर्म यूर अडेंटिटी का यह पेज ओपन होगा इस पेज के अंदर आपको यहां पर एंटर करना होगा कि आप टेक्स पैसेज चाहते हैं कि वाइस कॉल चाहते हैं कि यहां से आप चूज करें कि आप किस कंट्री में रहते हैं और उसी कंट्री का आपको यहां पर मोबाइल नंबर एंटर करना होगा तो मैंने अचे स्लेक्ट किया डिफार्ट अक्शन यार्न की मुझे टेक्स मेसेज इस चाहिए मुझे वाइस कॉल नहीं चाहिए इंडि को देखकर आपको यहां पर टाइप करना होगा अगर आपको यह capture समझ नहीं आता तो आप इसे यहां से पिर से एक निया capture ले सकते हैं तो मैंने को यह capture को यहां पर एंटर किया और आपको क्लिक करना होगा सेंड SMS option पर SMS option पर क्लिक करते ही आपके mobile में एक code आएगा उस code को आपको यहां पर करना होगा एंटर देन आप क्लिक करेंगे continue बटन पर उसके बाद आपके सामने यह sign up for AWS का page open होगा यहां पर आपको select करना होगा आप जो होगी plan यूज करना चाहते हैं अगर आप developer support है तो आप 29 डॉलर पर मंत यूज कर सकते हैं अगर आप business support चाहते हैं तो 100 डॉलर पर मंत आप यहां पर चूज कर सकते हैं लेकिन मैंने इसे यूज करना है free tier के लिए तो मैं यहां पर default option ही रहने दूँगा basic support देन लास्ट में आपको यहां पर क्लिक करना होगा complete sign up button पर क्लिक करते ही आपके सामने फिर से एक page open होगा आप यहां पर क्लिक करके अपने AWS के management console पर जा पाएंगे क्लिक करने के बाद आपके सामने page इस तरह से open होगा आपको यहां पर क्लिक करना होगा sign in to the console क्लिक करते ही आपके सामने page कुछ इस तरह से open होगा यहां पिर आपको दो option मिलेंगे यूजर का और आई-म उजर का तो आपको सबसे पहले स्लेक करना हुगा और रूट यूजर और यहां पर आप एंटर करेंगे आपने जिस मेल आई-डी से अपने अकाउंट को क्रियेट किया हो यहां पर आपको एंटर करना हुगा रूट का email address जिससे आपने अभी यह account create किया है then आप click करेंगे next बटन पर तो मैंने यहां से select किया root user और यहां बड़ टाइप कर दिया मैंने अपना mail account next पर click करा click करने के बाद आपके सामने यह password के लिए लिए डायलो आप्स ओपन होगा यहां आप एंटर करेंगे अपने रूट का password तो मैंने password एंटर किया password करने के बाद आपको क्लिक करना होगा sign in बटन पर sign in पर click करने के बाद आपके सामने page कुछ इस तरह से उपन होगा अगर आप अपने क्रिदेंशल को सेव करना चाहते हैं तो आप यहां से अपने क्रिदेंशल को सेव कर सकते हैं और आप इसे सेव नहीं करना चाहते हो आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं नेवर ऑप्शन पर इसे आप नेक्स भी कर सकते हैं अगर आप इस option पर क्लिक करेंगे तो आपको नज़र आएगा आपका account का name यहां पर आपको नज़र आएगी आपकी account ID जो की 12 numerals की होगी आप billing dashboard में जाके अपने bill को चेक कर सकते हैं कि आपका कितना bill आया और sign out करके आप बाहर भी आ सकते हैं जब आप अपना first time account login करेंगे तो आपका जो console homepage होगा वो आपको कुछ इस तरह से नज़र आएगा जब आप इन services का use करते जाएंगे तो आपका यह जो page होगा यह कुछ आपको अलग तरह से नज़र आएगा जिसके अंदर आपकी recent use services आपको available हो जाएंगी जैसे कि अगर आपने EC2 service का use किया तो आपको EC2 वहाँ पर नज़र आएगा अगर आपने S3 का use किया तो S3 नज़र आएगा अगर आपने और किसी service का use किया तो वह भी service आपको recently use services के अंदर नज़र आ जाएगा तो इस तरह से हम create करते हैं अपने AWS free tier account को next video में हम जानेंगे कि हम AWS free tier account के अंदर services का कैसे use कर सकते हैं तो यह मेरी series का first video है आपको यह मेरा video कैसा लगा प्लीज आप इसे comment करके जरूर बताईएगा और इसे आप दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करिएगा थैंक्स पूर वाचिए